मंत्री जी, आप इन विद्यार्थियों की बातें क्यों नहीं सुनते? ऐसा जब यूट्यूब पर पढ़ाने वाले एक टीचर ने मंत्री जी से पूछा तो नमस्कार, मैं हूं Gaurav Sharma, advise and education channel पर आपका स्वागत है। तो आप सभी के लिए लाया हूं मैं एक खुशखबरी और बिल्कुल ही एक लेटेस्ट न्यूज़। आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपके पास नोटिफिकेशन आते रहे नई नई अपडेटों के और नौ, नई नई नौकरियों के। तो चलते हैं मंत्री जी की बात पर। एक यूट्यूब पर पढ़ाने वाले टीचर ने जब मंत्री जी से पूछा कि मंत्री जी आप इन विद्यार्थियों की बात क्यों नहीं सुनते हैं, ये विद्यार्थी कई महीनों से और काफी दिनों से एचएससी के दफ्तर के चक्कर काट रहे हैं और भूखे प्यासे मच्छरों पर खपते हुए वहां इंतजार कर रहे हैं अपनी नियुक्तियों का। तो मंत्री जी बोले इसके बारे में सोचा जाएगा, देखा जाएगा। तब यूट्यूब पर पढ़ाने वाले अध्यापक ने एक सटीक सा क्वेश्चन किया। वो प्रश्न था कि कब सुना जाएगा, इलेक्शन तो अब चल रहे हैं मंत्री जी, क्या आप लोगों को इनके परिवारों की कोई परवाह नहीं? तब उन मंत्री जी ने जवाब दिया कि हम इस बारे में देखेंगे। तब उस यूट्यूब पर पढ़ाने वाले टीचर ने उनसे पूछा, ग्रुप C का रिजल्ट आया था मंत्री जी, और ग्रुप C का जो रिजल्ट आया था वो तीन बार आया था, क्या इन भर्तियों के प्रति कोई पारदर्शिता बरती जाएगी? और अभी जो Group D का रिजल्ट आया है, क्या उस भर्ती में फेयर सिलेक्शन हुआ है? क्या उस भर्ती पर पारदर्शिता बरती गई? तो मंत्री जी ने जवाब दिया, हम देखते हैं इस बारे में। जैसे ही ग्रुप C का Revised रिजल्ट आया, ऐसे ही मंत्री जी ने आश्वासन दिया कि Group D का रिजल्ट भी और एएलएम, जेई और फायर ऑपरेटर इनके रिजल्ट भी Revised किए जाएंगे। तो उस अध्यापक ने उनसे पूछा, क्या ये विद्यार्थी तब तक इंतजार करते रहेंगे? तब उन मंत्री जी ने जवाब दिया, मैं जल्द ही एचएससी के अधिकारियों से बात करता हूं और इन बच्चों की समस्याओं का समाधान करता हूं। उस अध्यापक पर रुका नहीं गया और उस अध्यापक ने सटीक सा क्वेश्चन करते हुए कहा कि कब तक मंत्री जी, कब तक मंत्री जी, आप इसका जवाब दीजिए। तो उन्होंने कहा, मैं इस समस्या का समाधान आने वाले इसी वीक में कर दूंगा। अब उस अध्यापक ने तुरंत काउंटर क्वेश्चन करते हुए कहा कि मंत्री जी आप हमें यह बताइए, क्या आचार संहिता में रिजल्ट रिवाइज किया जा सकता है? तो मंत्री जी ने कहा, जी रिजल्ट रिवाइज किया जा सकता है, कोई नया रिजल्ट तो नहीं लाया जा सकता, लेकिन उसी रिजल्ट में कुछ इंप्रूवमेंट करके उस रिजल्ट को रिवाइज किया जा सकता है। तो ये खुशखबरी आप लोगों के लिए थी। और ये मंत्री जी थे वो जिनको गब्बर सिंह के नाम से जाना जाता है, अनिल विज।
और अनिल विज ने सीधा सीधा कहा है कि आने वाले इसी हफ्ते में Group D का रिजल्ट Revised किया जाएगा और खासकर ग्रुप C का भी, क्योंकि ग्रुप C और Group D के रिजल्ट में बहुत सारी खामियां थी और उनको एक पत्र भी दिया गया और उस पत्र में बहुत सारे प्रूफ दिए गए कि इन लोगों का सिलेक्शन ऑलरेडी जॉब्स में हो चुका है, फिर भी इनका रोल नंबर इस Group D के रिजल्ट कार्ड में है। इस तरीके से मंत्री जी देखते रह गए और उन्होंने कहा खामियां तो हैं, इन खामियों को ठीक करने का सुधार किया जाएगा और आपको आश्वासन दिया जाता है और आपको भरोसा दिलाया जाता है कि आने वाले एक हफ्ते के दौरान Group D का 100% Revised result किया जाएगा। और एक क्वेश्चन ये भी किया गया उस यूट्यूब पर पढ़ाने वाले टीचर के द्वारा कि मंत्री जी सन 2018 में, मैं पिछली भर्तियों की बात नहीं कर रहा, मेरे पास सारा ऑन रिकॉर्ड है, केवल आप मुझे ये बता दीजिए 2018 में जो भर्ती हुई थी 18,000 Group D के स्टूडेंट्स की, उस भर्ती के हालांकि तीन रिजल्ट वेटिंग लिस्ट जारी की जा सकती है, लेकिन अभी तक रिजल्ट वे, वेटिंग लिस्ट जारी की जा रही है, उसके बारे में आप क्या कहेंगे? और 2018 की भर्ती में जो कट ऑफ गई थी वो गई थी 69 और मात्र 14,000 की भर्ती में, जिसमें से 10,000 का रिजल्ट आउट किया गया, उसमें जो कट ऑफ गई है मंत्री जी वो इक्यासी गई गई इक्यासी गई हुई है। और आपकी इन भर्तियों पर सबसे ज्यादा केस चल रहे हैं, इनके बारे में आप क्या कहेंगे? तो मंत्री जी ने कहा मैं कोर्ट पर कोई टिप्पणी नहीं करूंगा, लेकिन इन रिजल्ट में जितना सुधार हो सके वो सुधार किया जाएगा। आशा करता हूं कि ये गलतियां जो पहले हुई हैं अब ना दोहराई जाएं। और मैंने ये भी कहा कि मंत्री जी आप कृपया करके ये भी बताएं कि इतने जो कट ऑफ गई है, क्या ये Group D के बच्चों के लिए इंसाफ इंसाफ की बात है? तो उन्होंने बहुत सारे जवाब दिए, लेकिन मैं आपको मोटा मोटी तौर पर एक ही बात बताऊंगा कि उन्होंने कहा कि रिजल्ट Revised होगा, आने वाले इसी वीक में रिजल्ट Revised होगा, ग्रुप C का भी और Group D का भी। तो ये आप लोगों के लिए खुशखबरी थी। तो आप ज्यादा समय ना लें, ज्यादा परेशान ना हो और आपका रिजल्ट Revised होगा, ये आपके लिए खुशखबरी है। और मैंने और जिस यूट्यूब पर पढ़ाने वाले टीचर ने उनसे बातचीत की, उस उस बातचीत के कुछ अंश आपके सामने पेश किए। और मैं गौरव शर्मा आप सभी के लिए जितनी भी अपडेट, जितनी भी न्यूज़ लाता हूं, बिल्कुल ऑथेंटिक प्रमाणिक न्यूज़ लाता हूं। और हमारे अनिल विज जी एक ऐसे मंत्री हैं, उनके पास कोई भी चला जाए वो हर बात का सटीकता से जवाब देते हैं। तो मैंने आपको बहुत सारी जानकारी दी है, जैसा भी जैसी भी वार्तालाप उनके साथ हुई थी। तो प्लीज़ ऐसी अपडेट के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें और और कमेंट भी करें, किसी का कोई डाउट हो तो मैं कमेंट का जवाब दूंगा। सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा इंस्टा फेसबुक पर शेयर करें। नमस्कार।